रेजिस्ट्रेशन नंबर और आज की देट 70203 देट मैं एज कितने आपकी? 30 एस कितने साल से प्रॉब्लम थी आपको? 15 साल से तो कितने दिन हो गया दवा लेते वे हमारे यहांसे? एक महिन हो गया 7th February को स्टार्ट कर रहा था अच ठीक एक महिने में कितना इंप्रॉब्लम्मेंट हुआ है? 15-20 परसेंट क्या इंप्रॉब्लमेंट हुआ है? पहले मैं दूसरी दवाईयां ले रही थी तो जब लेकिन जैसे ही बंद कर दो तो उसके बाद लिखने में परिशानी हो जाती थी अब वह दवाई मैंने बंद कर दी ती कब बंद किया यहां पंदरा दिन पहले यह होमेप्रेथिक दवाई शुरू करने से फंदरा दिन पहले फिर इस जी वाली दवाईया जब शुरू करी तो उसके बाद से या इस पंदरा से बीस परसे टारा में क्योंकि उन दवाईयों के दिना भी लिख पा रही हूं पहले जैसे अगर बंद कर दे दिन यह दावाईया तो लए लिख पाती थी ठीक है तो यहां दवा इस स्टार्ट करने से पहले दवाईयां बंद कर दे आपने यह आपकी पुरानी राइटिंग है जो रजिस्टर में है और यह आपकी नई राइटिंग है कि यह आपकी पहले से बेटर है ग्रिप भी बेटर है पर यह है कि मतलब अगर चार पांच लाइन लिखने के बाद थोड़ा प्रेशर ज्यादा लगाना ठीक है यह आपने आज इंग्लिश में भी लिखा है पूरा एक मिट में आपकी जो पिछली बार आपने लिखा था वो राइटिंग यह है आपकी ओन नैंटीवन तो पिल-किल चीजों में आराम मिला है क्या क्या चीज़ें बची भी है अबी पहले जैसे अगर बिना दवाई के बहुत जादा परेशानी होती थी लिखने में चार-बाच लाइन के बाद ही पैन फिसलने लगता था हाथ से तो अभी पैन तो उतना नहीं फिसल रहा और जैसे बहुत जादा दर्द भी होता था रिस्ट में थोड़ी देर लिखने के तो अभी थोड़ा कम प्रेशर लगाना पड़ता है और पेन भी कम है लिखने कुने तो अलोप्रतिक दवाएं आप कितने दिन से ले रही थी की अदेड़ साल से टीक और को इंजक्शन नहीं लगवाया है नहीं कुई इंजक्शन नहीं कुई आ अभी जो ग्रिपिंग है उसमें थम जो है उतना सपोर्ट नहीं कर रहा है इसमें टाइम लगेगा काफी जैसे यहां पर बेंड है और ऐसे आगे भी आज़ा इंडेक्स फिंगर ग्रिप में सपोर्ट कर रही है शुच्छे साथ लाइन तक सपोर्ट करती है फिर थोड़ा सा उठती है अभी ठीक प्रॉब करता है